All about MEN'S PHYSIQUE. तो टाइटल मैंने सोचा थोड़ा ऐसे रखते हैं, चैनल से मिलता जुलता और ज़्यादा लोगों को समझ में भी आएगी। MEN'S PHYSIQUE जो है हम लोग जानते हैं काफ़ी एक पुरानी डिवीजन हो चुकी है। 2012 में असल में इसको लॉन्च किया गया था। ये उन दिनों की बात है जब आपके पास एक ही ऑप्शन हुआ करता था, बॉडी बिल्डिंग। मतलब कहते हैं ना कि टेक इट और लीव इट, अगर करनी है तो बॉडी बिल्डिंग करो, नहीं तो कुछ नहीं है फिर। ऐसे में जिम मैनी ने सोचा क्यों ना एक ईजी ऑप्शन रखा जाए उन लोगों के लिए जो कि बॉडी बिल्डर नहीं बनना चाहते, उतना बड़ा नहीं होना चाहते। लॉन्च कर दिया गया उस टाइम पर फिर MEN'S PHYSIQUE डिवीजन को। और 2012 में इस डिवीजन ने काफ़ी अच्छी रफ्तार भी पकड़ ली। इसके शोज़ करवाने लगे थे आई एफ बी, लेकिन मिस्टर ओलंपिया में जो इसकी एडिंग हुई वो आई 2013 से। और आज हम देखते हैं कि वक्त इतना बदलता चला गया कि MEN'S PHYSIQUE डिवीजन भी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है और बहुत फ़र्क आ गया एक्चुअली MEN'S PHYSIQUE एथलीट्स में, काफ़ी इवॉल्व कर गए हैं ये। तो आज इस वीडियो में मैं हर एक चीज़ के बारे में रखने वाला हूँ, इसकी कमियाँ खामियाँ क्या हैं या फिर इसके एडवांटेजेस क्या है, क्यों इतनी ज़्यादा पॉपुलर है आज के टाइम पे इंडिया में स्पेशली इस डिवीज़न में हर कोई आज खेलना चाहता है, क्यों ऐसा है। तो बहुत सारे क्यों लगे हुए हैं और इन्हीं सब का हम आंसर देंगे। ये आज का टॉपिक होने वाला है। दोस्तों कैसे हैं आप सब, मेरा नाम है विरल, आप देख रहे हैं ALLABOUTOLYMPIA यूट्यूब चैनल और आज इस चैनल पर हम लोग बात करेंगे all about MEN'S PHYSIQUE। Yes, तो आ, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि यार MEN'S PHYSIQUE में पहले से आज कितनी ये इवॉल्व हुई है। अगर आप देखो, मैं कुछ पुरानी फ़ोटोज़ देख रहा था इनकी बॉडी बिल्डिंग डॉट कॉम की साइट पर, उस ज़माने में कैसे ये लोग दिखते थे, स्पेशली जेरेमी बुएंडिया बहुत ज़्यादा आज इवॉल्व हो गए हैं, लेकिन उस टाइम पर इनकी आप फिजिक देखो, वी टेपर कुछ नहीं, कंडीशनिंग कुछ खास नहीं, हार्डनेस नहीं थी बॉडी में। यही हालत मैं बोलूँ स्टीव कुक भी है जो कि बहुत ज़्यादा आज नामी सोशल मीडिया सेलिब्रिटी है, लेकिन हाँ उस टाइम पे कम्पीट करते थे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग इनको नंबर वन पे इनफैक्ट रखा गया है बॉडी बिल्डिंग डॉट कॉम की प्रिडिक्शन के हिसाब से कि ये जीतेंगे कॉन्टेस्ट को। फिजिक देखो कैसी है। मार्क एंथनी जिन्होंने कि एक्चुअली जीता भी था 2013 का MEN'S PHYSIQUE Olympia title, physique इनकी भी आप देख सकते हो। ओलंपिया में डेफिनेटली थोड़े बेहतर होंगे, पर कितने, सारी बात तो ये है, कोई ज़मीन आसमान का फ़र्क नहीं होगा। लेकिन अगर हम पकड़ करके चले इन फिजिक्स को तो ये सारे के सारे प्रो एथलीट्स हैं जो उन्होंने दिखाए हुए इस टाइम पर इन्होंने प्रो कार्ड लिया हुआ है। लेकिन क्या इस फिजिक के साथ में ये लोग आज के MEN'S PHYSIQUE एथलीट्स के बीच में खड़े हो सकते हैं? आंसर मिलेगा बिल्कुल भी नहीं। मतलब वी टेपर बैक डेवलपमेंट इन लोगों का है ही नहीं यार कुछ। मतलब ये कमी चाहे सेडिक हेडजोविको या जेरेमी बुएंडिया या फिर रेनिंग चैंपियन मार्क एंथनी उस ज़माने की, इन सभी के अंदर ये चीज़ कॉमन थी। कहने का मतलब ये है कि इस डिवीज़न ने कितना आज इवॉल्व करा है कि इनके एथलीट्स इतने बड़े होते चले गए टाइम टू टाइम के जो रेमंड एडमंड्स आज है वो क्रिस बमस्टेड के साथ उनके जितने बड़े हुए दिखाई देते हैं, जबकि क्रिस बमस्टेड ठहरे एक अलग डिवीजन के चैंपियन। और मैं कहता हूँ इस पर आर्ग्यूमेंट भी किया जा सकता है कि शायद रेमंड एडमंड्स एक बारी को क्रिस बमस्टेड से बड़े भी होंगे साइज़ में, जबकि डिवीजन दोनों कितनी अलग है। MEN'S PHYSIQUE एक लोअर कैटेगरी की डिवीजन कंसीडर की जाती है। तो इससे बात यही समझ में आती है कि इस डिवीजन ने इवोल्यूशन बहुत करा है और ये इवोल्यूशन कुछ ऐसा ही है जैसे कि 1980s से बॉडी बिल्डिंग कैसे शिफ्ट हुई 1990s के अंदर, एकदम से एरा पूरा बदल गया, मास मॉन्स्टर्स आ गए। तो ये लोग आज इतना ज़्यादा बढ़ गए हैं कि लोग बोलने लग गए कि मेंस फिजिक और क्लासिक फिजिक में कुछ खास डिफरेंस ही नहीं बचा। तो मेंस फिजिक को यार हमने देखा कि पिछले सात आठ सालों में बिल्कुल ही चेंज हो गई है, बहुत पॉजिटिव वे में ऊपर बढ़ रही है, लेकिन ऐसा हमने और डिवीजन्स के अंदर नहीं देखा। तो सबसे पहला क्वेश्चन मार्क तो यही लगता है कि मेंस फिजिक ही क्यों इवॉल्व हुई। एक सीधा सीधा सा आंसर दूंगा मैं इसमें, क्योंकि इनके पास में स्पेस था। ये लोग जहाँ से स्टार्ट हुए हैं, इन फिजिक्स को देख करके लगता है इन्होंने दो से तीन साल की मेहनत करी होगी और आ गए Olympia स्टेज पे। जेरेमी ने उसी टाइम स्टार्ट करा, दो साल हुए थे इनको, तीन साल हुए थे और इन्होंने ऐसी फिजिक डेवलप करी थी। और इसीलिए ये लोग तब से अब तक जो लगे हुए हैं, उन्होंने अपनी फिजिक एक अलग लेवल पे डेवलप कर ली, क्योंकि इनके पास इवॉल्व होने का स्पेस था। मैं यहाँ पर कंपेयर करता हूँ इनका एक बॉडी बिल्डर से। एक बॉडी बिल्डर ऑलरेडी जब Olympia स्टेज पर कम्पीट कर रहा होता है, जीत रहा होता है, वो कितना और ग्रो कर सकता है। विलियम बोनैक के पास आज कितना स्पेस है ग्रो करने का? नहीं है। वो उल्टा हमें छोटे होते हुए दिखाई दे रहे हैं। फिल हीथ कितने बड़े हो सकते हैं? ज़्यादा कुछ खास नहीं, थोड़े बहुत लैट्स वगैरह में अपनी कुछ इंक्रीज़ वो कर सकते हैं। बिग रैमी क्या बड़े हो सकते हैं, रोली विंकलर कितने बड़े हो सकते हैं। तो कहने का मतलब ये लोग ऑलरेडी इतने बड़े हैं कि इनके पास स्पेस इतना बचा ही नहीं है। वहीं मेंस फिजिक की स्टार्टिंग एकदम नीचे से हुई थी और इसी वजह से ये कंटिन्यूसली प्रोग्रेस करते चले गए। दूसरी बात ये, मेंस फिजिक में कोई स्टैंडर्ड्स नहीं होते। ठीक बॉडी बिल्डिंग की तरह इसमें कोई बढ़ने की लिमिट नहीं है। इसमें ऐसा नहीं है कि पाँच नौ की हाइट के ऊपर आप पिचासी किलो से ऊपर नहीं जा सकते या फिर नब्बे किलो से ऊपर नहीं जा सकते, कोई रोकने वाला ही नहीं है। आप पाँच नौ के आप कितने मर्जी बड़े हो सकते हो। और बड़े होते होते हम लोगों ने ये देख लिया कि ये लोग इतने बढ़ गए कि यार क्लासिक फिजिक डिवीजन इतने बड़े हो गए। आज मेंस फिजिक एथलीट्स के पास में लेग्स भी होते हैं, इनके पास तो नहीं थे। दो हज़ार तेरह में इसको डिवीजन को क्रिटिसिज्म इसलिए मिलता था क्योंकि जिन लोगों को लेग्स नहीं बनाने वो मेंस फिजिक में घुस जाए। लेकिन ये बात आज से तीन चार साल पहले तक तो एथलीट्स बर्दाश्त कर लिया करते थे, लेकिन आज किसी मेंस फिजिक एथलीट को आप ऐसा बोल दोगे ना तो उसको गुस्सा आ जाएगा, कहेगा यार हम मतलब क्या पागल बैठे हुए हैं, वेस्ट के नीचे का पार्ट नहीं दिखता, कवर्ड होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उसको बनाते नहीं है। उसी से तो हमें नीचे तक की पूरी एक्स फ्रेम मिलता है। और आज आप देखोगे मेंस फिजिक एथलीट्स के जो बोर्ड शॉर्ट्स होते हैं इतने टाइट होते हैं, जानबूझ के वो टाइटेस्ट बोर्ड शॉर्ट पहनते हैं ताकि वो एक्स फ्रेम उनका बने जब वो एकदम अपने शोल्डर्स को खोल करके और लैट्स को खोल करके स्टेज पर खड़े होते हैं। तो हाँ, ये एक इवोल्यूशन हो रहा है। Because सीधी सी बात मैंने आपको बताई ना कि जहाँ स्पेस होगा वहाँ पर तो आप किसी चीज़ को ऐड करोगे ना। जब एक चीज़ पहले ही फुल हो चुकी है अपने मैक्सिमम, लाइक रॉनी कोलमैन अपने टाइम पर पीक हिट कर चुके थे बॉडी बिल्डिंग के, अभी उनसे ऊपर आप क्या एक्सपेक्ट करोगे, उनसे नीचे ज़रूर जा सकते हो पर, और वही हुआ। लेकिन मेंस फिजिक तो स्टार्टिंग ही बहुत नीचे से हुई थी। और अब प्रॉब्लम और ग्रो करने का रीज़न इसका यही था, हमेशा से यही रहा है कि इसमें कोई पैरामीटर सेट नहीं हुए हैं। 2013 के जजेस के सामने आप आज के रेमंड एडमंड्स को खड़ा कर दो, वो क्या बोलेंगे कि यार हमने मेंस फिजिक इसलिए बनाई थी ताकि एथलीट्स जो इतना बड़ा नहीं होना चाहते वो इसमें खेले। रेमंड तो इतने बड़े, इतने मासिव फुल एथलीट हैं, ऐसे चाहिए तो बॉडी बिल्डिंग में चले जाओ ना। तो वो साफ साफ ये बोल सकते थे कि ये एक इनअप्रोप्रिएट कंपैरिजन है, हम रेमंड एडमंड्स जैसे बड़े एथलीट्स को इस डिवीजन में नहीं खिलाएंगे, बट आज उनको चैंपियन बना करके बैठे हैं। यही आप उस टाइम के मार्क एंथनी को उठा करके आज की डिवीजन में डाल दो तो वो जो एक लास्ट प्लेसिंग होती है ना, उसमें भी जजेस उनको नहीं रखेंगे। आज मेंस फिजिक एथलीट्स हम लोग देख रहे हैं कि क्लासिक फिजिक के एथलीट्स के बराबर आते जा रहे हैं। क्या पाँच साल बाद ये पॉसिबल नहीं है कि ये लोग इतने बड़े बढ़ते बढ़ते इतने बढ़ जाएँ कि मेंस ओपन बॉडी बिल्डर्स जितने बड़े दिखने लगे और जजेस उस वक्त वो भी जज कर रहे हों? आज अगर मैं बोलूँ कि रोली विंकलर को मेंस फिजिक डिवीज़न में डाल दो तो आप में से बहुत लोग बोलेंगे कि यार ये क्या बेवकूफ़ वाली बात है। लेकिन और बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ये एक इनअप्रोप्रिएट कंपैरिजन है। लेकिन मैं वही बात बोलूँगा कि क्या रेमंड एडमंड्स आज से कुछ साल पहले तक अगर उनको डालते मेंस फिजिक डिवीज़न में, वो एक इनअप्रोप्रिएट कंपैरिजन नहीं होते। आज अगर रोली विंकलर को हम मेंस फिजिक डिवीज़न में डाल देते तो प्रॉब्लम किस चीज़ से है? क्या उनके बड़े साइज़ से? क्या उनके राउंड बिग शोल्डर से? उनके पास वाइड let's हैं, उनके पास स्मॉल वेस्ट है, वो इंसान ऐसा है कि वैक्यूम तक कर लेता है। इतने बड़े उनके पास लेग्स नहीं है और वो ही चाहिए खैर मेंस फिजिक चैंपियन बनने के लिए। अच्छी खासी बैक है। प्रॉब्लम कहाँ पे आती है? प्रॉब्लम यहाँ पे आती है कि हमने आज तक क्योंकि देखा नहीं रोली विंकलर जैसे एथलीट को ऐसी छोटी डिवीज़न में खेलते हुए, वो एक बॉडी बिल्डर है तो उनको बॉडी बिल्डिंग डिवीज़न में खेलना चाहिए। प्रॉब्लम ये आती है कि हमने अपना एक माइंड सेट चुन लिया कि बॉडी बिल्डर कभी भी मेंस फिजिक में नहीं आ सकता, क्योंकि डिवीज़न ने तो कभी रोक कर नहीं रखा, ना ही कभी मेंस फिजिक डिवीज़न ने कोई स्टैंडर्ड सेट करे हैं आपके लिए, किसी बॉडी बिल्डर के लिए या किसी एथलीट के लिए। स्टैंडर्ड हम लोग सेट कर रहे हैं, हम लोग अपने दिमाग में रखते हैं, जजेस अपने दिमाग में रख करके फिजिक्स को जज करते हैं। अगर हम खड़ा कर दें यहाँ पर बिग रैमी को मेंस फिजिक डिवीज़न में, यही बोर्ड शॉर्ट्स पहना करके नीचे का हिस्सा कवर करके, तो जजेस क्या करेंगे इस केस में? I think उनके पास कोई आंसर नहीं होगा। और वो इसीलिए क्योंकि उनके पास कोई स्टैंडर्ड्स ही नहीं है। वो नापे कैसे बिग रैमी को? आज वो बोल देंगे कि बिग रैमी तो बहुत बड़ी है, ये तो बॉडी बिल्डर है, इनको तो मेंस ओपन बॉडी बिल्डिंग में जाना चाहिए। बट यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि मेंस फिजिक में आप देखना क्या चाहते हो? आपके पास जब तक स्टैंडर्ड्स ही नहीं होंगे, आपके पास ये आंसर ही नहीं होगा। तो मेरा क्वेश्चन यही है कि क्या ये मेंस फिजिक एथलीट्स एक दिन ऐसा नहीं आएगा कि बड़े होते होते मेंस ओपन बॉडी बिल्डर्स इतने बड़े हो जाएंगे? और यही चीज़ डिवीजन को कंटिन्यूसली बढ़ते रहने की वजह भी दे रही है और एथलीट्स को कंफ्यूज भी करती है, क्योंकि आज भी इंडिया में एथलीट्स बहुत सारे हैं जो कि कहते हैं कि हमें नहीं मालूम कि हमें किस तरह की फिजिक चाहिए, क्योंकि जजेस को ही नहीं मालूम कि वो देखना क्या चाहते हैं। और जजेस को कैसे मालूम हो, क्योंकि इसको, इस डिवीज़न को बनाने वाले जिम मैन ने कभी भी इसके पैरामीटर्स, इसके स्टैंडर्ड्स ही सेट नहीं करे हैं। इंडिया में जो मेंस फिजिक का लेवल है, जो हम लोग एमेच्योर लेवल पर जो एथलीट्स हमारे खेलते हैं, वो डेफिनेटली इतने बड़े तो नहीं होते, और उन्हीं के अंदर से कोई ना कोई एक एथलीट जीतता है जिसको कि प्रो कार्ड दे दिया जाता है। लेकिन वही एक एथलीट जब प्रो कार्ड लेने के लिए बाहर की कंट्रीज़ में जाता है, वहाँ वो देखता है कि यार साइज़ बहुत है इन एथलीट्स में, तो इंडिया में तो छोटे लेवल पर हम लोग खेल रहे हैं, तो ये एक डिफरेंस क्यों चल रहा है? क्योंकि कुल मिलाकर के सभी लोग कन्फ्यूज़ हैं। सब लोगों ने अपने अपने मायने में अपने अपने स्टैंडर्ड्स बना लिए हैं इसको लेकर के। किसी कंट्री में ज़्यादा बल्कि फिजिक्स होती हैं, किसी कंट्री में छोटी फिजिक्स चल रही हैं, कहीं पे कंडीशनिंग को ज़्यादा देखते हैं, कहीं पर साइज़ को ज़्यादा देखते हैं। और इसीलिए कई बार एथलीट्स बोलते हैं कि यार इस पर्टिकुलर एरिया में तो ये जजेस कंडीशनिंग ज़्यादा प्रेफर करते हैं, इस वाले कॉम्पिटिशन में जजेस साइज़ ज़्यादा प्रेफर करते हैं। कुल मिलाकर के यही पता लगता है कि सभी कंफ्यूज हैं। आज इंडिया में आप ये देखो, ज़्यादातर लोग क्यों चाहते हैं इस डिवीज़न में खेलना? क्योंकि वो बॉडी बिल्डर्स इतने बड़े नहीं हो सकते या नहीं होना चाहते या उतना टाइम वो देना नहीं चाहते। क्योंकि बॉडी बिल्डिंग करने में muscle maturity muscle mass add करने में आपकी उम्र तीस या पैंतीस साल के भी पार पहुँच जाती है, बाल सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं जब एक आप बॉडी बिल्डर को देखते हो ओलंपिया स्टेज पर खड़े होकर खेलते हुए। और यही टाइम बचाने के लिए वो कहते हैं कि एक दो साल, तीन चार साल लगा करके हम मेंस फिजिक डिवीज़न में चले जाते हैं। इसी वजह से तो इंडिया में इतनी पॉपुलर है। और मैं स्पेशली बोलना चाहता हूँ कि एमेच्योर लेवल पर ये डिवीज़न इसीलिए ज़्यादा पॉपुलर है। लोगों को, एथलीट्स को लगता है कि दो से तीन साल में वो खड़े हो सकते हैं एटलीस्ट कोई ना कोई कॉम्पिटिशन खेलने के लिए। यही आज से दस साल पहले वो नहीं सोच सकते थे। इसीलिए आप देखो एमेच्योर लेवल पर बॉडी बिल्डिंग इतनी फेमस नहीं है, मेंस फिजिक ज़्यादा फेमस है। बट क्या हो अगर मेंस फिजिक के एथलीट्स ही इतने बड़े बड़े होने लग जाए तो क्या होगा इन एमेच्योर एथलीट्स का जो कि इसी लालच की वजह से या फिर इसी आसानी की वजह से जाते हैं। यहाँ हम लोग दोस्तों पिछले साल ये देखते हैं कि लोगन फ्रैंकलिन जैसे एक एथलीट जो कि मेंस फिजिक में खेल रहे थे आर्नोल्ड क्लासिक में, छः महीने बाद टेम्पा प्रो में हमें दिखते हैं क्लासिक फिजिक खेलते हुए। अभी छः महीने में लेग्स तो बिल्डअप किसी के हो नहीं सकते और लोगन का सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट लेग्स ही है। तो आजकल ये एथलीट्स इस तरह से स्विच कर जाते हैं, मेंस वाले क्लासिक में चले जाते हैं, क्लासिक फिजिक वाले मेंस फिजिक में आ जाते हैं। और हैरानी की बात है कि और ज़्यादा साइज़ ऐड करके आ रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर बात करता हूँ अगर मैं सेडिक हेडजविक की, उनका वज़न क्लासिक फिजिक से ज़्यादा था जब वो मेंस फिजिक में खेल रहे थे। तो साइज़ इसका मतलब कोई मैटर नहीं करता इस डिवीज़न में, बल्कि क्लासिक फिजिक में ज़रूर करता है, लेकिन यहाँ नहीं। और ये लोग कितना मर्जी चाहें अब बड़ा होते जा रहे हैं। अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ वुमेंस बॉडी बिल्डिंग की अगर मैं बात करता हूँ आज से छः सात साल पहले जिस वुमेन को सबसे ज़्यादा मस्कुलर दिखना वो वुमेंस बॉडी बिल्डिंग करती थी और इसीलिए उसको हटा दिया गया, लोगों को ज़्यादा पसंद नहीं आया। ठीक है, वुमेंस फिजिक लेकर के आए, एक छोटा लेवल वुमेंस बॉडी बिल्डिंग का, लेकिन इवॉल्व होते होते वो इतने इवॉल्व हो गई हैं कि वो वुमेंस बॉडी बिल्डिंग जितना साइज़ लेकर आती है, इनफैक्ट उनसे ज़्यादा अच्छी दिखती है। इस वक्त आप देखो शनी ग्रांट को, जो कि अभी वुमेंस फिजिक के चैंपियन है, उनका अगर आप फ्रेम, उनका साइज़, उनके प्रपोर्शंस देखोगे, मतलब आप कहोगे यार बॉडी बिल्डिंग में वुमेंस में कोई इनका मुकाबला नहीं कर सकती, फिजिक में तो खैर चैंपियन वो है ही। तो ऐसे में वुमेंस बॉडी बिल्डिंग जो है ना वो बेकार हो जाती है, उसको लाया ज़रूर जा रहा है वापस से, बट उसका कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि ये दोनों डिवीजन से एक दूसरे को अब क्रॉस कर रही हैं, या मैं बोलूँ एक दूसरे के साथ चिपक करके चलने लग गई हैं। साइज़, सिमेट्री, कंडीशनिंग में सब सेम है। इनफैक्ट वुमेंस फिजिक ज़्यादा अच्छी है, अगर मैं बोलता हूँ तो शायद मैं गलत नहीं होऊंगा। और इसीलिए मैं कहता हूँ कि मेंस फिजिक डिवीजन भी एक टाइम बाद बॉडी बिल्डिंग से टकरा सकती है। सिर्फ एक फ़र्क उसको पकड़ करके रखेगा कि ये लोग बोट शॉर्ट्स पहनते हैं और बॉडी बिल्डर्स पोजिंग ट्रंक्स पहनते हैं। सारी बात इस वीडियो में समझाने की यही थी कि ये जो फिजिक है, मेंस फिजिक इतनी तेज़ी से ग्रो कर रही है, इसी वजह से है कि ये एक्साइटमेंट पैदा कर रही है अपने अंदर। लेकिन कहीं ग्रो करते करते ये इतना बढ़ जाए कि इसके मायने ही बदल जाएँ और हम लोग आगे जाकर के एकदम राउंड फुल बॉडी बिल्डर्स को मेंस फिजिक डिवीजन में खेलता हुआ देखे, जिनकी डेफिनेटली एक स्मॉल वेस्ट होगी लेकिन एक बहुत ही बड़ा शरीर होगा, और वो फिर एक टिपिकल MEN'S PHYSIQUE को रिप्रेजेंट ही ना करे। ये भी हो सकता है कि आने वाले दो से तीन साल में हम पैट्रिक मोर को देख लें कि वो कम्पीट कर रहे हो इस डिवीजन में, जबकि क्योंकि पैट्रिक मोर ऐसे बॉडी बिल्डर है जो कि बॉडी बिल्डिंग में उतना ग्रो नहीं कर पा रहे, बट हाँ मेंस फिजिक डिवीजन ज़रूर बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और ग्रो कर रही है, तो वो शायद उन तक पहुँच जाए।
और होने को कुछ भी हो सकता है। बाकी आप लोग बताना कि आपके हिसाब से इस डिवीज़न पर क्या कुछ आ, सोच विचार करना चाहिए फेडरेशन को, या फिर कोई ऐसी वेट लिमिट सेट करनी चाहिए कि इससे आगे ये लोग ना बढ़े। तो मेरा यही इसमें क्वेश्चन है कि MEN'S PHYSIQUE कहाँ तक जा कर के रुकेगी एक दिन। आ, आप लोग बताना आप लोगों को कितनी ये बात लॉजिकल लगी मेरी। बस मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।